RS competitive exam में आपका स्वागत है। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि मेरा आने वाला वीडियो की सूचना तुरंत मिल सके। कोठारी आयोग या shiksha aayog, इससे जनरल कंपटीशन हो, tet हो, STET हो, बीएड का एग्ज़ाम हो, headmaster का एग्ज़ाम हो या प्रधान शिक्षक का एग्ज़ाम हो, सब में इससे एक या दो प्रश्न पूछता है। बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये। इससे हम आज देखेंगे इसको। कहता है कोठारी आयोग, कोठारी आयोग इसी को कहते हैं shiksha aayog. भारत के शिक्षा व्यवस्था में इस आयोग से काफ़ी परिवर्तन हुआ। इसका गठन हुआ 1964 में, 1966 में इसका रिपोर्ट आया। गठन 14 जुलाई 1964 को इसका गठन हुआ था। आयोग ने 1966 में अपना रिपोर्ट प्रस्तुत किया, इसलिए इसको 1964 से 1966 का आयोग भी कहते हैं। इसके अध्यक्ष थे दौलत सिंह कोठारी, DS Kothari. Kothari उस समय UGC के अध्यक्ष थे। 1964 में यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के अध्यक्ष थे। कोठारी आयोग का गठन किया गया था मूल रूप से उच्च शिक्षा में सुधार हेतु। बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये, काफ़ी प्रश्न पूछता है कि कोठारी आयोग का गठन का मुख्य उद्देश्य क्या था, तो उच्च शिक्षा में सुधार हेतु। इसे राष्ट्रीय shiksha aayog भी कहते हैं, इसको राष्ट्रीय shiksha aayog भी कहते हैं। इन्होंने पूरे भारत में शिक्षा के बारे में अध्ययन किया और उसके बाद इन्होंने 23 सुझाव दिए। 23 सुझाव दिए, जिसमें मुख्य मुख्य जो कुछ सुझाव है जिसको हम लोग देखेंगे। पहला सुझाव कहता है समान पाठ्यक्रम के जरिए बालक एवं बालिका को विज्ञान एवं गणित की शिक्षा दी जाए। यानी कहता है कि गणित एवं विज्ञान की शिक्षा सभी को दिया जाना चाहिए। दूसरा इसका सिफारिश था 25% माध्यमिक स्कूल को व्यावसायिक स्कूल में परिवर्तित कर दिया जाए। इसी के सिफारिश पर आज हाई स्कूल में वोकेशनल कोर्स शुरू हुआ है। बहुत सारे स्कूल में वोकेशनल कोर्स शुरू किया गया है। सभी बच्चों को प्राइमरी कक्षा में मातृभाषा में ही शिक्षा दी जाए। कहता है प्राइमरी कक्षा में जो बच्चा का मातृभाषा है उसी में उसको शिक्षा दिया जाना चाहिए।
फिर कहता है 1 से 3 वर्ष की पूर्व प्राथमिक शिक्षा दी जानी चाहिए। 1 साल से 3 साल के बीच के बच्चे को प्री नर्सरी की शिक्षा दी जानी चाहिए। विषय विभाजन कक्षा 9th के बदले कक्षा 10 के बाद होना चाहिए। बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसका सिफारिश था कि फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी का अलग अलग विषय के रूप में पढ़ाई 10वीं क्लास के बाद में हो, यानी इंटर में होना चाहिए। आज वही हो रहा है। 10वीं क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों एक ही साथ पढ़ना होता है, जिसे हम विज्ञान के तहत पढ़ते हैं। इसके बाद कहता है स्नातक पाठ्यक्रम 3 वर्ष का होना चाहिए। स्नातक पाठ्यक्रम कितने साल का होना चाहिए? 3 साल का होना चाहिए। यानी कि ग्रेजुएशन ऑनर्स आजकल हम लोग पढ़ते हैं 3 वर्ष तक पढ़ते हैं। उसके बाद सातवां सिफारिश कहता है 6 वर्ष पूरा होने पर पहली कक्षा में नामांकन होना चाहिए। यानी कि पहली कक्षा में, पहली क्लास में जब नामांकन होगा तो उसका उम्र होगा 6 साल, यानी कि 6 साल में पहली कक्षा में नामांकन होगा। अब हम kothari aayog के संबंधित कुछ कुछ प्रश्न जो हर एक कंपटीशन में पूछा है, कई कंपटीशन में पूछा गया है, उसको हम देखेंगे। kothari aayog ने भारत का अध्यापक प्रशिक्षण किस प्रकार का पाया? पारंपरिक पाया। जब kothari aayog सर्वे किया पूरा भारत में, तो इसने पाया कि kothari aayog ने भारत में जो शिक्षण दिया जा रहा है वो पारंपरिक तरीके का है। kothari aayog शिक्षा के किस क्षेत्र पर आधारित है? उच्च शिक्षा पर आधारित है। ये काफ़ी प्रश्न पूछा है, बार बार ये पूछता है। kothari aayog के अनुसार शिक्षा शास्त्र को किस स्तर से प्रारंभ करना चाहिए? स्कूल स्तर से प्रारंभ करना चाहिए। फिर कहता है kothari aayog के अनुसार प्रशिक्षण कॉलेज में किसकी स्थापना की जानी चाहिए? पुरातन छात्र संघ की स्थापना की जानी चाहिए, kothari aayog कहता है। फिर कहता है kothari aayog के अनुसार विश्वविद्यालय की कार्यावधि कितने दिनों तक बढ़ाना चाहिए? 130 दिन तक बढ़ा देना चाहिए विश्वविद्यालय का कार्य। फिर कहता है kothari aayog के अनुसार यूजीसी एवं एनसीईआरटी को एक संयुक्त समिति बनाना चाहिए। किसके लिए? अध्यापन शिक्षा हेतु एक समिति बनाना चाहिए।
फिर कहता है कोठारी आयोग के अनुसार यूजीसी को अनुदान देना चाहिए। कोठारी आयोग कहता है कि यूजीसी को अनुदान देना चाहिए, तो किसे अनुदान देना चाहिए? पुस्तकालय कोष को अनुदान देना चाहिए। फिर इसके बाद कहता है कोठारी आयोग के सुझाव के बाद व्यावसायिक शिक्षा को किस संस्थान द्वारा प्रस्तावित किया जाने लगा? यूजीसी द्वारा प्रस्तावित किया जाने लगा। कोठारी आयोग एक बहुत ही अच्छा बात बोला। इन्होंने कहा कि डेस्टिनी ऑफ इंडिया, यानी कि भारत का भाग्य, कहता है भारत का भाग्य is taking shape, आकार ले रहा है। कहाँ आकार ले रहा है? यह आकार ले रहा है इन क्लासरूम, वर्ग में आकार ले रहा है। कोठारी आयोग कहता है कि भारत का भाग्य क्लासरूम में आकार ले रहा है। बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये लाइन लिख देता है। कहता है कि यह किसका स्टेटमेंट है? यह स्टेटमेंट है कोठारी आयोग का। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियो की सूचना आपको तुरंत मिल सके। Thank you.